भी करेंगे। लेकिन चलिए अब एक और कंपनी पर फोकस कर, करते हैं, वो है Borosil लिमिटेड। कल से Borosil का QIP खुल गया है और QIP का साइज 250 करोड़ रुपए है। QIP कारोबार और ग्रोथ आउटलुक पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं कंपनी के MD Shreevar Kheruka ji. Shreevar ji, thank you so much ET Now Swadesh को समय देने के लिए। मैं पूजा बात कर रही हूँ। सबसे पहले तो ये जानना चाहेंगे, जो QIP के जरिए आप रकम जुटाएंगे, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, किस तरह से इस्तेमाल होगा कंपनी में?
हाँ, जो QIP हमने 150 करोड़ का QIP किया है, इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है हमारा डेट रीपेमेंट। तो हमारी जो टर्म लोन डेट है और जो आ, आ, बाकी डेट है, इसको हम रीपे करेंगे ये 150 करोड़ के साथ।
प्रशांत बात कर रहा हूं और आ, अच्छा लग रहा है इस चर्चा में आपको शामिल करते हुए। तमाम बातें हुई, डेट की आपने जिक्र किया, तो ज़रा एक थोड़ी और विस्तार से बताइए कि करंट जो डेट लेवल्स हैं वो किस तरह के हैं और इसके साथ ही ये स्थितियां जब और बेहतर होंगी तो फिर क्या लक्ष्य देख रहे हैं?
देखिए, हमारी जो बिजनेस है, हमने काफ़ी सारा इन्वेस्टमेंट किया, करीब 600 करोड़ का इन्वेस्टमेंट हमने पिछले दो साल में किया है। हमारा प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए जयपुर में हम ओपलवेयर का दूसरा प्लांट लगाए हैं, हमने बोरोसिलिकेट ग्लास का भी प्लांट लगाया जयपुर में। तो हमने करीब 600 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया और हमारी जो कंपनी जो कंज्यूमर जो ग्रोथ है, 2018 में करीब 250 करोड़ की सेल्स थी, अभी 2024 में ये करीब साढ़े नौ सौ करोड़ की हो गई है। तो हमारी ग्रोथ जो हो रही है 25 से 30% केगर ग्रोथ हो रही थी। और मेरा जो एक मानना है कि इंडिया का जो इकोनॉमी है, जो कंज्यूमर डिमांड है, ये बढ़ते रहेगा। और हमने जो गाइडेंस दिया है कि मीडियम टर्म में 15 टू 20% ग्रोथ हम करते रहेंगे। तो ये जो इन्वेस्टमेंट्स हैं, ये ग्रोथ 15 टू 20% हो सकता है, उससे ज़्यादा भी हम ग्रो करें और उसके कारण हम इन्वेस्टमेंट्स किए हैं मेड इन इंडिया, जो पहले हम इंपोर्ट करते थे, हमने इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन किया है। तो ये जो हमारी स्ट्रेटजी है इस किचन और टेबल प्रोडक्ट्स में मेड इन इंडिया करें, डेली प्रोडक्ट्स जो हर दिन प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करते हैं वो हम बनाएं। और मेरे हिसाब से हमारा जो एक ब्रांड है वो भी लोग अच्छा मानते हैं and we are able to you know grow. जहाँ तक डेट का सवाल हो, हमारा मैनेजमेंट कंजर्वेटिव है, हम ज़्यादा डेट लेना चाहते नहीं हैं। तो हमारा डेट वैसे भी मतलब 200 करोड़ के अंदर ही था और हमने मोस्ट ऑफ द डेट को हमने ये QIP के द्वारा हमने रीपे कर दिया।
अभी फिलहाल आपके जो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स हैं, करंट कैपेसिटी यूटिलाइजेशन कितनी है आपकी और क्या आगे कुछ कैपेक्स की योजना है?
हाँ, जैसे अभी हमने किया है, हमारे जो ओपलवेयर के दो प्लांट हमने हमारे पास हैं, उसमें करीब लास्ट ईयर हमने 80% कैपेसिटी यूटिलाइजेशन हम अचीव कर पाए एंड our hope is कि इस साल हम वो 100% तक ले जाएंगे। तो उसके बाद जब ये कैपेसिटी हम फुल यूटिलाइज कर लेंगे, देन ज़रूर इसमें भी कैपेक्स होगा, बट वो हो सकता है अगले साल हो। जहाँ तक हमारा बोरोसिलिकेट ग्लास का प्लांट है, वो अभी अभी चालू हुई करीब तीन महीने पहले, तो वहाँ कैपेसिटी यूटिलाइजेशन ओनली 35-40% है एंड इसको भी हम बढ़ाएंगे और क्लोज टू हंड्रेड ले जाएंगे अगले दो साल में एंड उसके बाद वहाँ भी हमारा एक्सपेंशन का स्कोप है। तो अभी हमारा जो कैपेक्स का प्लान है, प्रॉब्ली नेक्स्ट ईयर वापस जारी होगा, वापस चालू हो जाएगा with depending on how the market is moving, but we expect कि हमारा कोर प्रोडक्ट कैटेगरीज में, which is kitchen and table products, हम कैपेक्स और भी करेंगे।
ठीक है, एक चीज़ श्रीवर जी मैं जानना चाहता हूं कि कोई भी कारोबार जो है वो दो अहम चीज़ों से तय होता है, एक तो क्वालिटी, और शायद उस मामले में आ, कोई बात ही नहीं है क्योंकि Borosil एक भरोसे का नाम बन चुका है और एक ये जो भरोसा है वो साल दर साल और मजबूत से मजबूत तर होता जा रहा है। इन सब के बीच में जाहिर सी बात है कि जब कारोबार में जब आगे आदमी बढ़ता है तो चुनौतियां भी आती हैं, तो हमें बताइए किस तरह का कंपटीशन है, किस तरह की प्रतियोगिता है आपके इस क्षेत्र में, और क्या नए इनोवेशन हैं जिसकी ओर आप अपनी इंडस्ट्री में देख रहे हैं?
देखिए, कंपटीशन तो हमारे देश में बहुत ज़बरदस्त है और अच्छी कंपटीशन है और होनी भी चाहिए, क्योंकि कंपटीशन के द्वारा हम अपने आप को और बेहतर बनाते हैं और, और हमें इनोवेशन करना पड़ता है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। हमने हम जो देख रहे हैं ट्रेंड्स मार्केट में कि लोगों को प्लास्टिक से हेल्थ का जो प्रॉब्लम है वो ज़्यादा दिखाई दे रहा है पिछले सालों में, और लोग चाहते हैं कि एक अल्टरनेटिव ढूंढें। तो हमने पहले बार इंडिया में हमने ग्लास का लंच बॉक्स हमने लॉन्च किया, ये कई साल पहले, तीन चार साल पहले, और इसका बहुत अच्छा एक्सेप्टेंस हुआ मार्केट में। लोग नहीं सोचते थे कि कोई भी ग्लास में अपना खाना ले जाएंगे, क्योंकि ग्लास का एक आइडिया कि भारी है, महंगा है, तो लोग सोचते थे, हम लोग सब सोचते थे कि रिलक्टेंस होगा, लेकिन एक्चुअली लोगों को बहुत पसंद आया और हमने ग्लास लंच बॉक्स लॉन्च की first time in India and इससे हमें, हमें हमारी सेल में काफ़ी बढ़ोतरी मिली एंड एक्सेप्टेंस हुआ। सिमिलरली हम देख रहे हैं बाकी जगह में भी किचन में लोग प्लास्टिक को छोड़ना चाहते हैं और हेल्दियर मटेरियल्स जैसे ग्लास हो वहाँ जाना चाहते हैं। ये सेम पॉइंट है ड्रिंकवेयर में भी, जैसे बॉटल्स हों, पहले हम प्लास्टिक के बॉटल्स इस्तेमाल करते थे, जब हम जिम जाते हैं तो पहले प्लास्टिक के बॉटल्स होते थे, आज के दिन हम स्टील के बॉटल्स में हम पानी पीते हैं। तो Borosil ने हमने इंसुलेटेड स्टील बॉटल्स भी लॉन्च की। तो ये सब एक ट्रेंड्स जो चल रहे हैं मार्केट में, मोर टुवर्ड्स हेल्दी लिविंग, इन्वायरमेंटली फ्रेंडली ऑप्शंस और ग्लास और स्टील जो हम ऑफर करते हैं बहुत हेल्दी भी होते हैं और एनवायरमेंटली फ्रेंडली भी होते हैं। एंड ये ट्रेंड मेरे हिसाब से आगे कंटिन्यू uh, करेगा और ये ट्रेंड की जो एक बेनिफिशियरी है Borosil ज़रूर होगी। हम जहाँ तक क्वालिटी का सवाल हो, uh, मेरे हिसाब से हमारा मेन फोकस इस पे ही है, कस्टमर सेटिस्फैक्शन, कस्टमर डिलाइट जो कहते हैं, और इसके कारण हमारा प्रोडक्ट्स को परफॉर्म अच्छा करना चाहिए। एवरीडे यूज के बाद भी प्रोडक्ट्स अच्छे रहने चाहिए and that is our brand promise.
बिल्कुल राइट। तो आ, ये थे Borosil लिमिटेड के management. Shreevar ji, thank you so much आपका समय देने के लिए।